Good evening everyone, a very good evening to all of you बच्चों। I am back in the Lakshya batch for power electronics module number 3। और बेटा पिछले कुछ दिनों इसलिए क्लास नहीं हो पाई because I was not feeling well, I was suffering from very high fever, but don't worry, now I am back. और आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं भाई thyristor Commutation, ठीक है। तो ये thyristor Commutation का पार्ट नंबर 1 होने वाला है। तो इसके अंदर आप देखोगे क्लास ए कम्यूटेशन और क्लास बी कम्यूटेशन, ये दोनों चीजें काफी डिटेल में हम लोग समझेंगे। कम्यूटेशन सर्किट का रोल हम समझेंगे क्या होता है, क्या उसकी रिक्वायरमेंट्स होती हैं और कितनी तरह के कम्यूटेशन सर्किट देखने मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए let me start, let me start by introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got All India rank 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT. Till date, I have trained over 2 lakh students for GATE and ESE, and I am currently working as a director at Unacademy for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से बच्चे जानते हैं, लेकिन बच्चों मैं कहता हूँ इंपॉर्टेंट क्या है। इंपॉर्टेंट ये है, इस चैनल पे जो टीम है ना, ये बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग टीम है और हमेशा एक ही चीज़ के पीछे जाती है, एक ही चीज़ मेक श्योर करती है कि हमारे जो बच्चे हैं ना वो सभी से हर रेस के अंदर आगे रहें। और हम ये चाहते हैं कि आप जो भी एग्ज़ाम की तरफ नज़र डालें, जिस एग्ज़ाम को आप टारगेट करें, ना सिर्फ उसमें अच्छा परफॉर्म करें बल्कि उस एग्ज़ाम को ना आप लोग फोड़ दें, चकनाचूर कर दें। इसी के लिए इतने सारे इनिशिएटिव आते हैं। इनिशिएटिव सिर्फ यूट्यूब पे नहीं आते बेटा, बल्कि Unacademy ऐप पे भी आते हैं। इसीलिए Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लीजिए and then access all our free initiative simply by unlocking them using the code Ankit ESE। बहुत ईजी है, ठीक है। और देखो यार, मेरी सारी स्पेशल क्लासेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। अगर यहाँ पे जाओगे तो हमारी सारी स्पेशल क्लासेस पाओगे जो आज तक हुई हैं या फिर जो आगे होने वाली हैं। जो आगे होने वाली हैं बेटा, they will be available in the upcoming special classes. और मेरे बच्चों जो हो चुकी हैं क्लासेस, वो बहुत सारी क्लासेस अलग-अलग फोल्डर्स के अंदर आपको मिल जाएंगी, like PSU practice, concept through question, GATE previous year question, practice session, marathon session, सब आपको मिलेगा। अभी तो बेटा मेरी तबीयत पहले से बेटर है, कंप्लीटली रिकवर्ड तो नहीं हूँ, है ना, मुंह में थोड़ा सा इन्फेक्शन हो गया है, इसीलिए बोलना पढ़ाना थोड़ा सा टफ पड़ रहा है as compare to regular days. चलो तो यार Thyristor Commutation की बात करेंगे आज हम लोग, और हम देखेंगे कम्यूटेशन की ज़रूरत क्यों पड़ती है, कम्यूटेशन सर्किट क्या होते हैं, और दो तरह के सर्किट एक्सप्लेन करूंगा, class A and class B. ठीक है भाई, तो पहले हम बात करते हैं व्हाट इज कम्यूटेशन, है ना। अब बेटा जब कम्यूटेशन की बात की जाती है कि कम्यूटेशन क्या होता है सर, तो कम्यूटेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम एक thyristor को, या फिर आप इन जनरल कह दो किसी डिवाइस को, जब हम टर्न ऑफ करते हैं तो that process of turning off a device is called as commutation. या फिर अगर ज्यादा स्टैंडर्ड डेफिनेशन देनी है, the process of taking the current away from a device. Taking the current away from a device का मतलब किसी डिवाइस से करंट ले लेना, ले लेना मतलब छीन लेना। जो डिवाइस एक करंट कैरी कर रही थी आपने उससे वो करंट छीन लिया, यानी आपने उसके करंट को क्या बना दिया, zero. That process is called as commutation. The process of turning off a device is called as commutation. ठीक है, इसको क्या कह देते हैं, कम्यूटेशन कह देते हैं। अब भाई अगर इसको कम्यूटेशन कहते हैं तो कम्यूटेशन कितनी तरह का होता है? देखो कम्यूटेशन को अगर ऊपर ऊपर से सोचे ना तो दो पार्ट में डिवाइडेड होता है। One is called as the natural commutation and second one is forced commutation. अब बेटा नेचुरल कम्यूटेशन का मतलब क्या होता है? जब कभी जैसे हमारे रेक्टिफायर्स हैं, या कोई भी ऐसा सर्किट जहाँ एसी सप्लाई है, तो अगर आपकी डिवाइस अपने आप बंद हो जाती है due to alternating nature of the supply, then it is said to be natural commutation. और अगर डिवाइस को एक एक्सटर्नल सर्किट लगा के बंद करना पड़े, then it is said to be forced commutation. तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि भाई नेचुरल कम्यूटेशन क्या चीज है, हम यहाँ पे बोलते हैं if the device is turned off due to alternating supply, then it is called natural commutation. देखो ये मैंने आपको रेक्टिफायर्स में दिखाया भी था भाई, वहाँ हमने सर्किट टर्न ऑफ टाइम के बारे में भी जानकारी ली थी, याद है भाई? रेक्टिफायर में सर्किट टर्न ऑफ टाइम का फंडा पढ़ चुके हो, याद है या भूल गए अभी से? चलो एक सिंपल सा रेक्टिफायर मैं लेता हूं। अब बेटा यहां पे हमने लगाया था वी एम साइन ओमेगा टी। अब आपने एस सी आर को ट्रिगर किया था, ठीक है, आपने एस सी आर को ट्रिगर किया था एट एन एंगल अल्फा, लेकिन आपने क्या बोला था, ये कहां तक कंडक्ट करेगा? ये पाई तक कंडक्ट करेगा सर, पाई के बाद बंद हो जाएगा because it can not carry negative current. Correct बात है, करेक्ट बात है भाई, यही बोला गया था। हमने क्या बोला था यहां पे कि S C R triggered at alpha and conducts Up to pi. Beyond pi it does not conduct as it cannot carry negative current. ठीक है, तो ये पाई पे आके बंद हो गया था भाई। तो अब जब हम वेवफॉर्म की बात किए थे बच्चों, क्या है ना, बेसिक से इसीलिए सिखा रहा हूं ताकि अगर पहले नहीं भी पढ़ा हुआ है तो भी बढ़िया से सीख जाओ। ये पहले हमने सप्लाई बनाई थी, फिर आउटपुट वोल्टेज, आउटपुट करंट और फिर एससीआर का वोल्टेज। ठीक है भाई, ये देखो अब हमने यहाँ पे वेवफॉर्म कैसी दिखाई थी यार, हमने पहले ना सप्लाई बना दी थी, याद आ रहा है। अब आउटपुट में क्या हुआ था कि आउटपुट में ना आपकी जो वेवफॉर्म है वो जीरो से स्टार्ट ना होके अल्फा से स्टार्ट हुई थी और गई कहां तक थी, पाई तक।
फिर जीरो हो गई थी, फिर अल्फा से स्टार्ट होके पाई तक। ठीक है, तो अगर करंट की बात करें तो करंट का ग्राफ भी सिमिलर था भाई, क्योंकि रेजिस्टिव लोड है तो वी नॉट आई नॉट का ग्राफ सेम था। अब अगर thyristor की बात करें तो बेटा thyristor जब तक ऑन रहेगा तब तक उसका वोल्टेज जीरो रहेगा, और जैसे ही आपका thyristor बच्चे बंद हो जाएगा तुरंत उसके अक्रॉस सप्लाई वाला वोल्टेज आ जाता है इस टाइप से। तो हमने यहाँ पे क्या किया था ना, हमने यहाँ पे ये बता दिया था circuit turn off time omega TC, याद आया? ये ओमेगा टीसी हो गया था भाई। तो ये सप्लाई वोल्टेज थी, output voltage, output current, thyristor voltage. तो बेटा इससे क्या समझे कि नेचुरल कम्यूटेशन में क्या हुआ ना, पाई एंगल पे आ करके डिवाइस अपने आप बंद हो गई क्योंकि सप्लाई वोल्टेज ने उसे रिवर्स बायस कर दिया। इस तरह के कम्यूटेशन को हम कहते हैं नेचुरल कम्यूटेशन। ठीक है, अब ये हमें कहां देखने मिलता है, इसके जो एग्जाम्पल्स होते हैं that is phase controlled converters, ठीक है, इसके अलावा एसी वोल्टेज रेगुलेटर और स्टेप डाउन साइक्लो कन्वर्टर। तो इन जगहों पे नेचुरल कम्यूटेशन देखा जाता है। ठीक है, अब बात आती है बेटा फोर्स्ड कम्यूटेशन की। फोर्स्ड कम्यूटेशन का मतलब जहां पे thyristor अपने आप बंद ना हो, उसे जबरदस्ती बंद किया जाए with the help of external circuit, that is called as the forced commutation. तो यहां पे हम लोग क्या कहते हैं कि SCR is turned off by means of an external circuit, ठीक है, तो that is forced commutation, जिसके बारे में कि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बेटा। अब ये कहां पे यूज होता है? Choppers, inverters, step up, cyclo converters, ठीक है भाई। तो अब बात यह आती है कि जब कम्यूटेशन सर्किट बनाते हैं तो कम्यूटेशन का बेसिक प्रिंसिपल क्या है, कम्यूटेशन की रिक्वायरमेंट क्या है। एससीआर को जब टर्न ऑफ करोगे, कम्यूटेट करोगे, तो किन बातों पे ध्यान देना है। तो बेटा इसके अंदर दो चीजें करनी होती हैं। पहला, reduce anode current below holding current. देखो आइडियली तो एनोड करंट को जीरो करना होता है, बट अगर प्रैक्टिकली बात करें तो एनोड करंट को होल्डिंग करंट के नीचे लाना है, क्योंकि आपको याद है ऑन होते समय क्या देखते हैं, लैचिंग करंट, और ऑफ होते समय क्या देखते हैं, होल्डिंग करंट। तो होल्डिंग करंट के नीचे ले आओ। दूसरी कंडीशन ये होती है reverse bias SCR for a time more than device turn off time, है ना। मैंने आपको बताया था डिवाइस टर्न ऑफ टाइम के अंदर दो चीजें आती हैं, that is the reverse recovery time and the gate recovery time, ठीक है। तो टीआरआर और टीजीआर, इतना टाइम हमें लगता है डिवाइस के अंदर से चार्जेस को एक्सट्रैक्ट करने में, ताकि डिवाइस को हम पूरी तरह से ऑफ कर पाएं। तो कितनी देर तक रिवर्स बायस रखा जाता है, that is circuit turn off time, circuit turn off time ये होता है टीसी, ठीक है। तो ये क्या टाइम है, time for which SCR remains reverse bias.
देखो कितनी देर तक रखना चाहिए that is T Q, और कितनी देर तक रखोगे that is T C. ठीक है भाई, तो ये दो रिक्वायरमेंट होती है Commutation circuit की कि उसको करंट जीरो करना है और उसके बाद उसे रिवर्स बायस रखना है for a time more than the device turn off time. Clear है भाई यहां तक? चले भाई आगे चलो। तो सबसे पहले आता है बेटा class A commutation. Class A commutation में क्या करते हैं, अब यहां एक सिंपल सा सर्किट है, जैसे एक स्टेप डाउन चॉपर होता है कि एक डीसी सोर्स है, एक एससीआर है, एक लोड है। रवि बेटा अब यही तो पढ़ना है, क्या यूज करेंगे एक्सटर्नल सर्किट में। टीक्यू का डेफिनेशन बेटा अगर सेमीकंडक्टर डिवाइसेस देखोगे विनय तो वहां मैंने लिखवाया भी है। टीक्यू का मीनिंग होता है the time required to remove the stored charge carriers from a device is called as device turn off time. और जितनी देर तक रिवर्स बायस रखोगे that is circuit turn off time. हाँ भाई, तो ये देखो एक सिंपल सा स्टेप डाउन चॉपर जैसा सर्किट है कि एक डीसी सप्लाई है, एक एससीआर है और एक रेजिस्टिव लोड है। अब यहां Commutation परफॉर्म करने के लिए मैंने लगाया है एक एल और एक सी। तो यहां पे आपका मेन सर्किट क्या है बेटा, आपका मेन सर्किट है वीएस, thyristor एंड रेजिस्टर। और यहां पे Commutation circuit कैसा है, that is L and C. ठीक है, एल एंड सी बनाया। अब यहां पे देखो दो पॉसिबिलिटी हैं, या तो एल और सी आर के सीरीज में लगा दें या फिर आर के पैरेलल में सी लगा के सीरीज में एल लगा दें। तो ये वाला कनेक्शन यूज करते हो फॉर लो रेजिस्टेंस और ये यूज करते हैं for high resistance. High resistance माने जब किलो ओम में होता है, है ना, लेकिन चॉपर के अंदर अक्सर किलो ओम के रेजिस्टेंस की बात नहीं करते हैं, इसीलिए ये वाले की बात करेंगे। अब बेटा यहां एम क्या है एल और सी लगाने का? एम यहां पे ये है कि सर्किट को मुझे बनाना है एक under damped second order circuit. क्या बनाना है? एक under damped second order circuit. तो मैं इसके अंदर फर्स्ट सर्किट के एनालिसिस के बारे में बात करने वाला हूं। L and C should be chosen such that network becomes underdamped. ठीक है, अंडरडैम्प्ड का मतलब भाई जीटा लेस देन 1, या फिर अगर नेटवर्क में भी आप पढ़ते हो तो अल्फा लेस देन ओमेगा नॉट, यानी कि ये कंडीशन आ गई। अब मैं क्या कहता हूं कि अगर स्टेडी स्टेट में बात की जाए तो कैपेसिटर ओपन करोगे, इंडक्टर शॉर्ट, ठीक है। फर्स्ट सर्किट की मैं बात कर रहा हूं, I infinity will be zero, I infinity will be zero. Under damped ही क्यों बनाते हैं रिया, ये समझ आएगा, थोड़ा सा वेट करो। तो बेटा इस सर्किट के अंदर स्टेडी स्टेट में जीरो करंट आएगा क्योंकि कैपेसिटर ओपन हो जाएगा। अब एक अंडर डैम्प्ड सर्किट का रिस्पॉन्स कैसा आता है सर? इसके अंदर डीकेइंग ऑसिलेशंस आते हैं सर, बिल्कुल सही बात है बेटा। इसका रिस्पॉन्स कैसा मिलना चाहिए? इसके अंदर आपके पास डीकेइंग ऑसिलेशंस आने चाहिए भाई, ठीक बात है, क्यों भाई? और ये ऑसिलेशन जीरो के अबाउट सेंटर्ड होंगे, ये ऑसिलेशन जीरो के अबाउट सेंटर्ड होंगे। क्यों होंगे जीरो के अबाउट सेंटर्ड भाई? क्योंकि करंट की स्टेडी स्टेट वैल्यू जीरो है, करंट की स्टेडी स्टेट वैल्यू जीरो है, तो जीरो के अबाउट सेंटर्ड होंगे। अब आपकी एक्सपेक्टेशन कैसी है करंट के बारे में भाई?
कि सर करंट ऐसे ऐसे जाके फाइनली जीरो हो जाएगा। लेकिन बच्चों नेटवर्क से हटके एक छोटी सी बात और सोचो। क्या सोचना है कि भाई यहाँ एससीआर लगा है तो करंट जीरो के नीचे नहीं जा सकता। SCR does not allow negative current. इसीलिए बच्चों करंट में बस ये वाली साइकिल आएगी, आगे की नहीं आ पाएँगी। यहाँ पे क्या होगा अब समझे रिया बेटा कि हमने अंडर डैम्ड क्यों लिया। अगर करंट ऑसिलेट नहीं होता तो एससीआर बंद भी नहीं होता। जब करंट नेगेटिव जाने की कोशिश करेगा तभी तो आपका एससीआर बंद होगा। तो यहाँ पे कितनी देर के लिए कंडक्ट किया, यहाँ पे SCR conducts for one half cycle of damped oscillation. तो यानी कितनी देर का कंडक्शन आएगा, पाई बाय ओमेगा डी। अब ये ओमेगा डी क्या होता है, जो बच्चे कंट्रोल या नेटवर्क पढ़े होंगे उन्हें ओमेगा डी बहुत अच्छे से पढ़ा पता होगा। ये होती है डैम्पिंग फ्रीक्वेंसी, और ये कैसे निकलती है भाई, ये निकलती है omega N root over one minus zeta square. ठीक है, तो बेटा अगर यहाँ आप ओवर डैम्प्ड लेते या फिर यहाँ आप क्रिटिकली डैम्प्ड लेते तो आपका ये कंडक्शन वाला फंडा नहीं बन पाता जहाँ पे कि ये जीरो जाएगा। रवि बेटा मैं यहाँ पे ये मान के चल रहा हूँ कि एससीआर पहले से ऑन है, ठीक है, पहले से ऑन है, यानी कि मुझे नहीं पता ये कब ऑन हुआ। अब मैं बात सिर्फ कर रहा हूँ ऑफ होने की, ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ किसकी, ऑफ होने की, ना कि ऑन होने की। तो इसीलिए अब ये मत देखो ट्रिगरिंग कब थी, अब बस आप ये देखो ये बंद कब हो रहा है। क्लियर हुआ? तो अब से जो है ना हम ये मान के चलेंगे टी इक्वल टू जीरो पे एससीआर हमारा पहले से ऑन था। तो आप ये भी कह सकते हो ना pi by omega D is time Taken by commutation circuit to turn off SCR. बेटा एक दिन के दो लेक्चर देखो आप, ठीक है। Pi by omega D time लगेगा। चल अब आते हैं इंपॉर्टेंट क्लास बी। क्लास ए पे अगर क्वेश्चन आएगा तो बस इतना सा आ सकता है कि भाई अंडर डैम्प्ड होना चाहिए, उसके लिए अंडर डैम्पिंग की कंडीशन पूछ सकते हैं, ओमेगा डी पूछ सकते हैं, टाइम पूछ सकते हैं जो पाई बाय ओमेगा डी अभी निकाले हो, बेसिक बेसिक चीज। क्लास बी, इसको हम बोलते हैं करंट कम्यूटेशन। क्या बोलते हैं? और बोलते हैं रेजोनेंट पल्स कम्यूटेशन। अब देखो यहां से आप लोगों का सीरियस हो जाना जरूरी है, इस सर्किट का ऑपरेशन समझने में मजा भी आएगा और लर्निंग भी तगड़ी होगी। अब देखो भाई यहां पे कुछ एजम्पशन लेके चला जाता है। पहले एजम्पशन समझ लेते हैं बढ़िया तरीके से। पहला assumption, at t equal to 0 TM is on. At t equal to 0 VC is VS. Capacitor supply voltage के बराबर चार्ज्ड है, ठीक है। कुछ पेज छोड़ के यहीं से कंटिन्यू कर लो, क्लास बी का क्लास ए से तो कोई लेना देना नहीं है। And load is highly inductive, I naught is constant. अब देखो भाई यहां पे, यहां पे एक फ्री व्हीलिंग डायोड भी होगा। वेवफॉर्म बता तो दिए अभी, और क्या बताया था ये, इसमें बस करंट की वेवफॉर्म देखते हैं, आरएलसी सर्किट ही तो है, और कौन सा वेवफॉर्म देखोगे, ठीक है। हाँ तो बेटा यहाँ पे एक फ्री व्हीलिंग डायोड भी रहता है हमारा। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे ना, ये मेन thyristor, ये फ्री व्हीलिंग डायोड, ये लोड, ये मिलके एक बक कन्वर्टर बना रहे हैं। ये सब मिलके क्या बना रहे हैं? ये एक बक कन्वर्टर बना रहे हैं। अब ये जो बचा हुआ सर्किट है आपका, ये ये Commutation circuit है। बाकी मुझे लगता है ना यहाँ पे भी एक डायोड था, वो मिस हो गया है ऐसे। तो बचे हुए जितने भी कंपोनेंट हैं, जितने भी कंपोनेंट हैं, they are making a commutation circuit. एक डाउट क्लास भी अरेंज करवा दीजिए बेटा। डाउट क्लास तो अरेंज करवा पाना यूट्यूब स्टूडेंट्स के लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उसके अंदर इतने बच्चे आ जाएंगे, I won't be able to answer each and every one of those doubts. वो फैसिलिटी सिर्फ और सिर्फ प्लस पे है, क्योंकि वहाँ पूरी एक टॉपर्स की टीम है जो डाउट का वीडियो सोल्यूशन बना के देती है। अब बेटा ये चीज़ें आपको आपस में डिस्कस करनी पड़ेंगी, अपने सीनियर से डाउट क्लियर करने पड़ेंगे। <laughs> ये सारी फैसिलिटी यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं कराई जा सकती। अब देखो भाई, यहाँ पे, हाँ, हम कहाँ पे थे कि ये डायोड डी वन है, तो मैं आपको ये बता रहा था कि यहाँ पे ना ये सर्किट बक कन्वर्टर का ही है। क्या क्या? वी एस, फिर मेन thyristor, फिर फ्री व्हीलिंग डायोड और लोड। और Commutation का जो पार्ट है इसके अंदर, Commutation circuit है auxiliary thyristor, L C and D one. ये चार एलिमेंट्स हैं आपके फॉर दी Commutation circuit, ठीक है। ये चार एलिमेंट हैं आपके फॉर दी Commutation circuit. अभिषेक, मेरे ख्याल से तुम सुबह की क्लास में भी कुछ ऐसी बकर पेल रहे थे, जितना मुझे याद आ रहा है। तुम ही थे ना दोपहर की क्लास में थे शायद दो बजे वाली में, जो प्रेप लैडर के बारे में पूछ रहे थे। ऐसा ही था क्या भाई अभिषेक कुमार, एक बार बताओ। अब देखो यहाँ पे ना अलग-अलग मोड्स के बारे में बात की जाती है। सबसे पहले हम बात करते हैं मोड नंबर वन।
अब बेटा देखो क्या है, इनिशियली आपका मेन thyristor ऑन है तो obviously free wheeling diode off होगा। थैंक यू बेटा अभिषेक, जस्ट अ मिनट। तुम्हें जो है ना बस टाइम पास करना है इस चैनल पे, ठीक है? तो नेक्स्ट टाइम अगर इररेलेवेंट बात करोगे तो भगा दिए जाओगे इस चैनल से परमानेंटली। अब देखो यार, इनिशियली आपका मेन thyristor लोड को करंट सप्लाई कर रहा होगा आई नॉट, लोड को सप्लाई कर रहा होगा करंट आई नॉट। अब यहां पे अगर देखो तो ये कैपेसिटर चार्ज है वीएस तक, जिस कारण से ऑक्सिलरी thyristor है फॉरवर्ड बायस। सोच के देखो, अगर ये वीएस तक चार्ज है तो पॉजिटिव टर्मिनल एनोड से जुड़ा, नेगेटिव टर्मिनल कैथोड से जुड़ा, पॉजिटिव एनोड से और नेगेटिव कैथोड से, तो ऑक्सिलरी thyristor क्या हो गया? फॉरवर्ड बायस। तो मैं क्या बोल सकता हूं, मैं यहीं पे लिख देता हूं, एक काम करता हूं, at t equal to 0, since VC is VS, auxiliary thyristor is forward biased. अब हम लोग क्या करते हैं बेटा, फॉरवर्ड बायस है ना, तो इसको ऑन होने के लिए क्या चाहिए? गेट पल्स चाहिए। ऑन होने के लिए क्या चाहिए? गेट पल्स चाहिए। तो हम कहते हैं at t equal to 0 auxiliary SCR is triggered. Auxiliary SCR को ऑन कर देते हैं at t equal to 0, at t equal to 0. जैसे ही आप ऑक्सिलरी एससीआर को ऑन करते हो बेटा, ये हो जाता है शॉर्ट सर्किट और यहां पे फॉर्म हो जाता है एक डिस्चार्जिंग एलसी सर्किट। क्या फॉर्म हो जाता है? Discharging LC circuit. अब ऐसी सिचुएशन में कैपेसिटर के पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकलेगा, कितना करंट निकलेगा? आईसी।
which is Vs root over C by L. ये इक्वेशन बेटा मैंने लिखनी सिखाई थी एलसी ऑसिलेटर में डायरेक्टली शॉर्ट फॉर्म से, ठीक है। सर एससीआर बता दीजिए प्लीज। एससीआर क्या, शॉर्ट सर्किट रेशियो या फिर सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर, क्या जानना चाहते हो भाई बताओ। ठीक है, ये आईसी आ गया। अब कैपेसिटर का इनिशियल वोल्टेज वीएस है, कैपेसिटर का इनिशियल वोल्टेज वीएस है, तो इनिशियल वोल्टेज जब नॉन जीरो होता है तो कोसाइन फंक्शन चलता है। तो ये मुझे मिल गया वीसी और आईसी, वीसी और आईसी, ठीक है। अब अगर ये हमको मिल गया तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, अब हम क्या बोलेंगे भाई, अब हम ये बोलेंगे when IC tries to reverse, ध्यान से देखिएगा, tries to reverse after omega naught t equal to pi. भाई पाई के बाद साइन की वैल्यू नेगेटिव हो जाती है, ठीक है। ये बताओ साइन की वैल्यू पाई के बाद नेगेटिव हो जाती है, ठीक है। तो इसीलिए जब आईसी रिवर्स होगा ऑक्सिलरी thyristor टर्न्स ऑफ, क्योंकि कोई भी thyristor या डायोड रिवर्स करंट नहीं कैरी कर सकता। तो जब करंट उल्टी डायरेक्शन में बहने की कोशिश करेगा तो ऑक्सिलरी thyristor बंद हो जाएगा भाई। अब उस समय पे करंट क्या होगा पाई पे, पाई पे करंट होगा जीरो और कैपेसिटर की voltage minus V S, cos की वैल्यू पाई पे माइनस वन आती है। तो यानी ऑक्सिलरी thyristor ने कंडक्शन तो किया, लेकिन कहां से कहां तक, जीरो से पाई। इसे कहते हैं मोड नंबर वन। क्या कहते हैं, मोड नंबर वन। अब बेटा जब कैपेसिटर की वोल्टेज माइनस वी एस हो गई तो बेसिकली इसकी पोलैरिटी पलट चुकी है, करेक्ट। अब ये चाहेगी करंट उल्टी डायरेक्शन में फ्लो करवाना भाई, ये क्या चाहेगा, करंट उल्टी डायरेक्शन में फ्लो करवाना ऐसे।
अब भाई ये करंट ये ऑक्सिलरी thyristor कहेगा मेरे जीते जी तो नहीं मैं फ्लो होने दूंगा, तो इसको कौन अलाउ करेगा? इसको अलाउ करेगा बेटा ये वाला डायोड। देखो जरा, देखो मेरे बच्चे, अगर कैपेसिटर ऐसे करंट फ्लो कराना चाहे तो करा सकती है डायोड के माध्यम से, डायोड के माध्यम से करा सकती है, बिल्कुल करा सकती है भाई। अब अगर ऐसा ये कर सकती है तो आप कहोगे सर बीच में एक अड़चन है, कौन? Thyristor. सर ये कैसे उल्टा करंट जाने देगा? बेटा ये उल्टा नहीं जाने देगा। देखो यहां से कैपेसिटर की करंट तो ऐसे गई, अब इस thyristor के पास जो करंट आएगी ना वो आई नॉट और ये डी वन वाला करंट, आई नॉट और ये डी वन वाले करंट का रिजल्टेंट होगी। ये मत सोचो बस ये जो करंट है कि ये ऐसे जाके ऐसे मुड़ जाएगा, नहीं, यहां से करंट जाएगा तो ऊपर, लेकिन इस thyristor में दोनों करंट का रिजल्टेंट आएगा। ये भी तो बेचारा thyristor है, ये कैसे उल्टा करंट अलाउ कर देगा? तो जब इसका करंट उल्टा होने की कोशिश करेगा तो ये बंद हो जाएगा। अभी देखो इसके अंदर ना दो करंट जा रहे होंगे, कैसे? अगर आप यहां केसीएल लगाओ I T M I naught minus I D one, क्या होगा? I T M is I naught minus I D one. अगर ये I D one I naught से बड़ा हो गया तो मेन thyristor का करंट नेगेटिव हो जाएगा, तब ये बंद होगा। जब तक ये डायोड का करंट I not से छोटा है तब तक उसे कोई समस्या नहीं है, ठीक है। तो हम यहां पे क्या बोलते हैं बेटा कि when capacitor current reverses, diode turns on, allowing formation of LC oscillator. अनुराग बेटा जिस तरह के डाउट आप पूछ रहे हो कि सर ये पढ़ा दो, मेरा एग्ज़ाम है वो पढ़ा दो, पहली बात तो बेटा ये होम ट्यूशन तो है नहीं कि मैं अकेले आपको पढ़ा रहा हूँ आपके घर आके, तो जो आपके कल एग्ज़ाम में आने वाला है वो मैं डिलीवर कर दूँ। समझ आ रही है मेरी बात? तो बेटा यहाँ पे मुझे मल्टीपल बच्चों को पढ़ाना है, तो ऑब्वियसली जो लेक्चर मैं आज लेने आया हूँ, जो टॉपिक पे बात करने आया हूँ, जिसकी वजह से जो जनता बैठी है वो टॉपिक डील करेंगे ना। ऐसा थोड़ी किसी का कोई एग्ज़ाम है तो कल उसके लिए कुछ और, किसी दूसरे बच्चे का कुछ और एग्ज़ाम है तो उसको कुछ और पढ़ा दिया।
है ना, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अब देखो मैंने यहां पे क्या बोला कि ये जो आपका आईसी है भाई, ये उल्टा जाने लगेगा, करेक्ट, ऐसे जाएगा, इसकी पोलैरिटी भी ऐसी हो जाएगी, पोलैरिटी पलट गई थी ना वीएस। अब ये जो मेन thyristor का करंट है, अगर आप केसीएल लगाओ तो ये है ना, मैंने क्या बोला, इस thyristor को तब तक कोई समस्या नहीं आएगी, तब तक कोई समस्या नहीं आएगी जब तक I naught minus I C positive है, है ना, तब तक तो करंट एनोड से कैथोड ही जा रहा है। अब अगर आईसी आई नॉट के बड़ा हो गया, अगर आपका आईसी आई नॉट से बड़ा हो गया, तब इसे समस्या है क्योंकि इसका करंट नेगेटिव आ जाएगा। अब यहां पे मैं फिर से क्या कहता हूं भाई, एक डिस्चार्जिंग एलसी सर्किट है। सर आपको कैसे पता डिस्चार्जिंग है? बेटा एलसी सर्किट के लूप में कोई सोर्स ही नहीं आ रहा, लूप तो देखो यही ना है, इस लूप में बैटरी थोड़ी इंक्लूड हो रही है, तो इस लूप में जब कोई सोर्स नहीं आ रहा, it is a discharging circuit. तो यहां वीसी क्या है, VS cos omega naught T. IC क्या है, VS root C by L sine omega naught T. ठीक है, अब मैं क्या कहता हूं कि main thyristor remains on till IC is less than I naught. जब तक आईसी आई नॉट से छोटा है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम क्या कहते हैं, IC equal to I naught अगर हम करें, ठीक है, तो हम कहते हैं, तो यहां से एंगल क्या आ गया, लेकिन ये ध्यान रहे ये मोड वन के बाद की बात है, तो मैं कहता हूं main thyristor turns off at T two, तो पाई इसमें ऐड कर लेना। सर पाई क्यों ऐड किया? क्योंकि बेटा मोड वन के बाद की बात कर रहे हो ना, मोड वन पाई तक तो चला ही था, मोड वन पाई तक तो चला ही था, इसीलिए पाई आपने ऐड कर दिया कि यही टाइम नहीं है जीरो से, ये टाइम लेना है लेकिन पाई के बाद, यानी मोड टू आएगा मोड वन के बाद। आईसीपी क्यों लिखा? शॉर्ट लिखने के लिए यार, बार बार इतना लंबा लंबा लिखते V S root C by L, V S root C by L, तो शॉर्ट लिख दिया कैपेसिटर पीक करंट, आईसीपी माने पीक करंट ऑफ कैपेसिटर, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया कि अब मेन thyristor बंद हो गया, ठीक है भाई, मेन thyristor बंद हो गया। अब भाई मेन thyristor भी बंद, ऑक्सिलरी भी बंद। अब लोड तो लेकिन ये बोलेगा कि मुझे तो आई नॉट चाहिए, मतलब चाहिए। लोड को तो भाई आई नॉट से मतलब है। लोड कह रहा है हम हैं हाईली इंडक्टिव, हम अपना करंट लेके रहेंगे। अब ये कौन दे, किसी ना किसी को तो देना पड़ेगा। तब हम आते हैं मोड नंबर थ्री पे। मोड नंबर थ्री पे अब हम क्या कहते हैं कि at end of mode two, at end of mode two main thyristor turns off. और वीसी की वैल्यू अगर पता लगाऊं भाई इस इक्वेशन से, कॉस में डालना जरा ओमेगा नॉट टी, क्या आया था? Sine inverse I naught by ICP. क्या आएगा कॉस के अंदर डालोगे sine inverse I naught by ICP, इसे मैंने बोल दिया वी आर। क्या बोल दिया? We are. एक तरह से रेसिडुअल वोल्टेज, कितना वोल्टेज मोड टू के एंड में बचा। अब देखो भाई, पोलैरिटी तो रिवर्स थी ना कैपेसिटर की, देखो पोलैरिटी तो रिवर्स हो चुकी थी बेटा कैपेसिटर की, तो वी आर की पोलैरिटी भी ऐसी ही आई। अब यहां पे क्या होगा ना कि लोड तो हाईली इंडक्टिव है, उसे आई नॉट करंट चाहिए ही चाहिए, तो load is highly inductive and demands I naught. So अब आई नॉट कहां से जाएगा? वी एस सी एल और फिर डायोड डी वन लोड। तो देखो करंट ऐसे जाएगा भाई, ठीक है, करंट ऐसे जाएगा। अब भाई यहां पे क्योंकि आई नॉट इज कांस्टेंट, इंडक्टर का वोल्टेज हो गया zero. L D I by D T के हिसाब से भाई कांस्टेंट करंट पे इंडक्टर का वोल्टेज जीरो आएगा। अब ये जो करंट है ना बेटा, जो मैंने ग्रीन में दिखाया है, ये कोशिश करेगा कैपेसिटर को ऐसे चार्ज करने की। कैसे करने की? लेफ्ट वाली प्लेट पॉजिटिव और राइट वाली प्लेट नेगेटिव। ये कैपेसिटर को इस पोलैरिटी पे चार्ज करने की कोशिश करेगा। तो अगर वीसी की पोलैरिटी ऐसी मान लें तो अब मैं यहां पे ये कह सकता हूं कि VC at T2 is minus VR, ठीक है। और कैपेसिटर में करंट कितना जा रहा है? आई नॉट। अब अगर मैं यहां पे आपसे पूछूं ना बेटा दो चीजें, एक तो वी नॉट और एक वी टी एम। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात बहुत अच्छे से बेटा। इंडक्टर का वोल्टेज हो चुका है जीरो, करेक्ट? इंडक्टर का वोल्टेज हो चुका है आपका जीरो, तो मेन thyristor के अक्रॉस कितना वोल्टेज आ रहा है? मेन thyristor के अक्रॉस कितना वोल्टेज आ रहा है? वीसी। तो मैं ये बोल सकता हूं कि मेरे भाई TM is reverse biased until VTM equal to VC is negative. Sir इससे क्या फायदा हुआ? अरे यही तो पूरा ऑब्जेक्टिव था कि भाई thyristor को बंद करके रिवर्स बायस करना था। तो मैं यही तो बता रहा हूं, ये तब तक रिवर्स बायस रहेगा जब तक कैपेसिटर का वोल्टेज नेगेटिव रहने वाला है। जब तक वीसी नेगेटिव है तब तक आपका मेन thyristor रिवर्स है, तब तक आपका मेन thyristor रिवर्स है। बात समझ में आई? बात समझ में आई या नहीं आई बताओ। दूसरी बात, अगर केवीएल से वी नॉट निकाला जाए, तो it is V S minus V C, simple. ठीक है भाई, सब लोग को यहां तक क्लियर है तो एक बार कंफर्म करो चैट के अंदर। हमेशा ध्यान रखना बेटा, करंट लोड के अनुसार फ्लो करती है। लोड अगर हाईली इंडक्टिव है, उसे आई नॉट चाहिए, तो करंट कहीं से भी रास्ता बनाए लेकिन जाएगा आई नॉट ही। अब वो जा रहा है कैपेसिटर से। अब भाई हम लोग यहां पे क्या कहते हैं, ध्यान से देखना, ठीक है। अब हमें क्या पता है टी टू टाइम पे वोल्टेज है माइनस we are, उल्टी पोलैरिटी है ना इसलिए। टी टाइम पे मुझे नहीं पता क्या है, मैं बोल रहा हूं वी सी। तो देखो इससे एक चीज समझ में आई, ये जो इक्वेशन अभी हमने निकाली कि वोल्टेज जो है ना टाइम के साथ अब लीनियरली वेरी करेगी। क्यों ऐसा भाई? जब करंट कांस्टेंट है तो वोल्टेज तो लीनियर आएगी कैपेसिटर की। चलो जी, अब मैं कहता हूं कि at end of mode two, mode two के एंड में टीएम टर्न्ड ऑफ, टीएम बंद हो गया था भाई, and it will stay, it will stay reverse biased till VC is less than zero. सही बात है भाई, जब तक कैपेसिटर का वोल्टेज नेगेटिव है तब तक वो रिवर्स रहेगा। अब मैं कहता हूं VC is equal to zero at T equal to T three. मान लो टी थ्री पे जीरो आती है, हम पता तो करें भाई कब तक रिवर्स बायस रहा। तो T three minus T two कितना आया, तो ये हो गया सर्किट टर्न ऑफ टाइम।
ठीक है, सर्किट टर्न ऑफ टाइम, जितनी देर तक एससीआर रिवर्स बायस रहा। अब मैं कहता हूं मान लो वीसी चार्ज हो जाए वीएस तक टी फोर टाइम पे, ये हो गया भाई। अब सर ये क्यों देखा आपने कि वीएस तक कब चार्ज होगा? देखो यार, अगर इस इक्वेशन से देखो, अगर कैपेसिटर वीएस से ऊपर चार्ज होने की कोशिश करेगा तब क्या होगा, वी नॉट नेगेटिव हो जाएगा। अगर मेरे बच्चों वी नॉट नेगेटिव हो गया तो जो लोड के अक्रॉस मैंने शुरुआत में फ्री व्हीलिंग डायोड दिखाया था बक कन्वर्टर वाला, ये ऑन हो जाएगा, क्योंकि फ्री व्हीलिंग डायोड तो ऑन ही तब होता है जब आउटपुट नेगेटिव जाता है। तो हम यही तो बोलेंगे, क्या बोलेंगे, if capacitor tries to charge over VS, V naught becomes negative, freewheeling diode turns on. तो हो गया ना बक कन्वर्टर वाला हिसाब। पहले मेन thyristor कंडक्ट कर रहा था, फिर फ्री व्हीलिंग डायोड करने लग गया, बस। अब यहां पे क्या होगा इसके बाद, now TM is forward bias because VC is positive, therefore for next cycle we can trigger TM whenever we want. अब वो फॉरवर्ड में आ गया ना भाई, क्योंकि कैपेसिटर की वोल्टेज पॉजिटिव है। अगर कैपेसिटर की वोल्टेज पॉजिटिव है तो टीएम फॉरवर्ड है। अब आपको जब उसे ट्रिगर करना है कर लो, और दोबारा से पूरी साइकिल आप रिपीट कर सकते हो। तो यहां पे हमने क्या माना था कि टीएम पहले से ऑन था, अब हमने टीएफ, टीएम को बंद किया, उसके बाद हमने टीएम को रिवर्स बायस भी किया, और उसके बाद फ्री व्हीलिंग डायोड ऑन हो गया। टीएम अपना फॉरवर्ड बायस स्टेट में था, आप जब चाहो तब उसे ऑन कर सकते हो।
क्योंकि भाई बक कन्वर्टर है तो ऑपरेशन तो साइक्लिक होगा ना, तो एक साइकिल के बाद तो आप ऑन करोगे ही। अब देखो यहाँ वेवफॉर्म्स के बारे में अगर बात करें अच्छे से समझने के लिए यार, हम्म, तो सबसे पहले हम किसके बारे में बना लें, पहले मेन thyristor का करंट बना लेते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद कैपेसिटर का करंट बना लेंगे, एक काम करेंगे कैपेसिटर की वोल्टेज बना लेंगे, ठीक है। और क्या बना सकते हैं कैपेसिटर वोल्टेज के बाद, हम्म, we not की ज़रूरत तो नहीं है, नहीं बस कैपेसिटर वोल्टेज तक ही चाहिए हमें, और कुछ चाहिए क्या? आ, मेन thyristor का करंट, कैपेसिटर का करंट, कैपेसिटर की वोल्टेज, चलो चाहिए होगा तो बाद में बना लेंगे, ठीक है। अब देखो मैं इसके लिए ना बॉर्डर्स बना देता हूँ। ये आईसीपी वाला करंट है, पीक करंट, वो मैंने बॉर्डर बना दी है, ठीक है। अब देखो यार सबसे पहले पाई तक, पहला मोड हमारे पास पाई तक था, था ना, पहला मोड हमारे पास पाई तक था। पाई तक क्या हो रहा था, मेन thyristor तो आराम से करंट लेके जा रहा था, लोड वाला आई नॉट, इसे कोई समस्या नहीं थी। इसका करंट कितना था, आई नॉट. कैपेसिटर का करंट आया था भाई साइन, ठीक है, कैसा आया था, साइन आया था। ओके सर, ये आ गया था, कैपेसिटर का करंट साइन आया था, और कैपेसिटर की जो वोल्टेज थी वो कोसाइन आई थी भाई।
तो कैपेसिटर की वोल्टेज ऐसे पोलैरिटी पलट ली थी भाई अपनी, वीएस से चली गई थी माइनस वीएस। ये हो गया था आपका बेटा mode number one. Mode number one में इतना ही काम हुआ था, करेक्ट। यहां पे हमारा ऑक्सिलरी thyristor ऑन था। अब इसके आगे क्या हुआ? इसके आगे बेटा कैपेसिटर की वोल्टेज ने पोलैरिटी बदल ली, कैपेसिटर का करंट तो फिर भी साइन रहा, लेकिन साइन विद अपोजिट डायरेक्शन, ठीक है। तो आप डायरेक्टली उसको साइन मत कह देना, आप ये बोलना साइन तो रहा लेकिन उल्टी दिशा में। तो देखो अभी के लिए मैं डार्क कलर से बना दे रहा हूं ऐसे कि ये साइन था लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में था, ठीक है ना। अब इस समय पे क्या हुआ था कि, अ, मेन thyristor का जो करंट आया था मोड नंबर टू में, देखो ये रहा, मेन thyristor का जो करंट आया था वो आई नॉट माइनस आई सी आया था, यानी जैसे जैसे कैपेसिटर का करंट बढ़ रहा था वैसे वैसे मेन thyristor का करंट गिर रहा था। तो मेन thyristor का करंट जीरो कब हुआ? जब आपका आईसी हुआ आई नॉट के बराबर। जब आपका आईसी आई नॉट के बराबर आ गया ना, तब आपका मेन thyristor का करंट जीरो आ गया। अब लेकिन आपने आईसी तो नीचे दिखाया है ना, तो आप एक काम करेंगे, आप आई नॉट भी नीचे की तरफ एक बार ड्रॉ कर लेंगे, ऐसे बना लो। ये आपने क्या बना लिया, माइनस आई नॉट। जैसे आपने बोला ना आईसी बराबर आई नॉट, तो मैं ये कह सकता हूं माइनस आईसी बराबर माइनस आई नॉट। अब जब आईसी बराबर आई नॉट हुआ या माइनस आईसी बराबर माइनस आई नॉट हुआ, तब जाके आपका मेन thyristor बंद हुआ भाई, तब जाके आपका मेन thyristor बंद हुआ, ठीक है। इस टाइम पे, इस टाइम पे बंद हुआ भाई। तो इतने टाइम तक क्या हो रहा था, इसका करंट गिर रहा था, इसका करंट ऐसे गिर रहा था। रुक जाओ यार, मजा नहीं आया ऐसे।
ऐसे डीके कर रहा था। और ये जो आपका कैपेसिटर का करंट है ये साइन को ही फॉलो कर रहा था, लेकिन नीचे की तरफ ऐसे, ये साइन को ही फॉलो कर रहा था नीचे की तरफ। जैसे ही आई नॉट को टच किया ऊपर वाला करंट जीरो हो गया, तो वहाँ पे जाके मेन thyristor बंद हुआ। अब ऐसे ही मेरे बच्चे एक्सपेक्टेड तो हमें ये था यहाँ पे कि वोल्टेज का ग्राफ भी कॉस में ही चलेगा, लेकिन हुआ क्या ना, चलता तो कॉस में ही, कोई दिक्कत थोड़ी ना थी कॉस के अंदर, चलता तो ये ग्राफ कॉस में ही, लेकिन समस्या क्या आन पड़ी कि जब कैपेसिटर वोल्टेज का ग्राफ यहां तक उठा, कहां तक उठा ये, ये उठा भाई माइनस we are तक, तब उसके बाद क्या हुआ ना, उसके बाद आपका मेन thyristor ऑफ हो गया। तो ये जो पतली सी लेयर आपने बनाई है ना बच्चों, ये जो आपने पतली सी लेयर बनाई है, ये ड्यूरेशन है आपकी मोड टू। अब मोड थ्री में क्या हुआ, मोड थ्री में कैपेसिटर का करंट फिक्स हो गया आई नॉट पे, ठीक है, और कैपेसिटर की वोल्टेज ने लीनियरली बढ़ना स्टार्ट कर दिया। देखो इस इक्वेशन में लीनियर बिहेवियर आया था, लीनियरली कहां तक बढ़ती गई, वीएस तक। कहां तक बढ़ती गई, वीएस तक। अब कैपेसिटर की वोल्टेज यहां से लीनियरली बढ़ती गई वीएस तक। लो जी, बीच में जीरो को क्रॉस किया टी थ्री पे और वीएस पे पहुंची टी फोर पे, ठीक है। तो ये वाला टाइम था टी फोर। अब इसके बाद क्या हुआ यार, इसके बाद ना कैपेसिटर की वोल्टेज आपकी फिक्स हो गई बेटा इसी पे, कैपेसिटर की वोल्टेज फिक्स रह गई वी एस पे, ठीक है, और कैपेसिटर का जो करंट है वो जीरो हो गया, क्योंकि अब करंट किससे जाने लगा, फ्री व्हीलिंग डायोड से। इसके बाद करंट आपका जाएगा फ्री व्हीलिंग डायोड से और कैपेसिटर की वोल्टेज फिक्स हो जाएगी वी एस पे। समझ में आया हुआ क्या? तो यहाँ पे बेटा ये जो T3 और T2 का फासला है, ये जो T3 और T2 का फासला है, this time is your circuit turn off time, circuit turn off time. अब सर क्या ये ग्राफ हमें बनाने पड़ेंगे एग्जाम में, क्या इतना बड़ा एनालिसिस करना पड़ेगा? नहीं। यहाँ पे क्या होता है, कुछ एक फॉर्मूलाज होते हैं जो आपको हमेशा पता होने चाहिए whenever you are dealing with commutation. जैसे देखो, first peak current of main thyristor, वो तो ग्राफ से ही क्लियर था, I naught. Peak current of auxiliary thyristor ICP, ठीक है। टाइम ऑफ कम्यूटेशन, कितना टाइम लगा thyristor को बंद करने में। इसके बाद देखो कंडीशन, मोड 2 का टाइम लिख दिया है मैंने, ये कंडीशन ये है ICP must be greater than और equal to I naught, otherwise sine inverse के अंदर डल ही नहीं सकती वैल्यू। हाँ तो बेटा क्रैश कोर्स पे ही करा रहे हैं, अ, शंकर सर बेसिक से ही कराएँगे, डोंट वरी अबाउट इट, क्योंकि अब बच्चे क्या रेगुलर कोर्स में आ नहीं रहे, तो फिर हमने सोचा रेगुलर कोर्स में नया सब्जेक्ट डाल के फायदा क्या। हाँ भाई, कंडीशन ये हो गई। अब इसके बाद circuit turn off time C V R by I naught, वी आर की वैल्यू ये थी, ठीक है। बाकी इसके अलावा कोई एज सच फॉर्मूले की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। हाँ, ये जरूर निकाल सकते हो इसका min value pi by omega naught और इसका मैक्स, साइन इनवर्स की maximum value pi by two होती है, तो pi plus pi by two is three pi by two. ठीक है भाई, ये बात क्लियर हो गई बेटा। पहले तो ईडीसी का नंबर आएगा क्रैश कोर्स में, वही बहुत बड़ी बात है ना, तुम लोग आते कहाँ हो। देखो एक सिंपल सी बात है सत्यम, फर्स्ट थिंग यूट्यूब पे you don't get a choice. Second thing, YouTube पे unless you guys show attendance every initiative is eventually going to shut down. ठीक है, तो वो होना ही है इवेंचुअली, तो फिर कोई फायदा ही नहीं। पहले कम से कम जो चीज़ें चल रही हैं उनके अंदर तो अटेंडेंस दिखाओ भाई। ईसीई के भी चार सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहे हैं क्रैश कोर्स में, कम से कम उसमें तो आओ, तब तो लगे कि हाँ भैया बच्चों की डिमांड है, बच्चे आते हैं, वरना क्या होगा, इवेंचुअली वही होगा जो हर बैच के साथ तुम लोग कराते हो यूट्यूब पे, इवेंचुअली बंद हो जाएगा। चलो भाई, तो ये हो गया हमारा, ये हमारे सारे फॉर्मूले हो गए जितने हमें इसके अंदर जरूरत पड़ती है। अब जरा क्वेश्चन देखें। In case of class A commutation और load commutation for low value of R, बताओ क्या होगा? एल और सी कैसे कनेक्टेड होंगे? क्लास ए कम्यूटेशन में अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू लो है, क्या आएगा? Answer will be D. L and C is connected in series with R. L and C is connected in series with R. ठीक है, अगला देखो भाई, in case of class B commutation और resonant pulse commutation with L and C, ये सी जो है ना ट्वेंटी माइक्रोफैरेड होगा with V S, peak value of resonant current, बताओ भाई रेजोनेंट करंट की पीक वैल्यू क्या आएगी? बी। देखें तो आंसर विल बी बी। चलो भाई, in case of class B commutation conduction time for auxiliary thyristor. ठीक है भाई अंकित, तुम्हारी बात सुन ली, यहाँ नारे लगाने से क्या होगा भाई? चलो तुम्हें बेस्ट लगता है कोई इंस्टीट्यूट, बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन यहाँ नारे लगा के क्या होगा? और अगर यहाँ साबित करना पड़े किसी को बेस्ट है तो भाई बहुत बड़ी बात है, सोचने वाली बात है। कोई चीज़ अगर बेस्ट है तो उसे थोड़ी ना प्रमाण देने की ज़रूरत है या कहीं पे नारेबाजी की ज़रूरत है, दुनिया अपने आप जान जाएगी बेस्ट है। कभी ये देखा है कि जो फर्स्ट रैंकर हो वो सेकंड के बारे में सोचे, या फिर वो सेकंड को जाके बता रहे भाई मैं तो फर्स्ट हूँ, मैं तो फर्स्ट हूँ, मैं तो फर्स्ट हूँ, है भाई? ऐसा नहीं होता ना। अगर बेस्ट को भी लाइफ में ये बोलना पड़े ना मैं बेस्ट हूँ, मैं बेस्ट हूँ, मैं बेस्ट हूँ, क्या फ़ायदा बेस्ट होने का भी, धिक्कार है ऐसे बेस्ट होने पे। चलो भाई देखें, अब देखो ये कंडक्शन टाइम जो पूछ रहा है ना, ये मोड वन है। टेन की पावर माइनस टेन, टेन की power minus five, C. Answer will be C. चलो अगला, a series circuit consist of R, L, C and thyristor. Self commutation यानी क्लास ए, क्लास ए के लिए बेटा सी का वैल्यू कितना होना चाहिए?
क्या आएगा भाई? देखो यहाँ पे कंडीशन होती है अंडर डैम्प्ड की, कितना आ रहा है ये? सही लिखा है ना हमने? R should be less than half under root L by C, तो स्क्वायर कर लिया, वन बाय फोर हो गया। नन ऑफ दीज आ जाएगा यहाँ तो, क्योंकि इनमें से कोई भी ऑप्शन 1.08 माइक्रोफैरेड से छोटा तो नहीं है, है ना। हाँ भाई, natural commutation means, natural commutation means बताओ भाई क्या होगा, क्या आएगा? सी मेरे हिसाब से डी होना चाहिए, क्योंकि अलाउइंग टाइम नहीं, यहाँ पे ये होना चाहिए रिवर्स बायसिंग, रिवर्स बायसिंग की बात नहीं की ना, तो आंसर विल बी डी। ठीक है, तो आंसर शुड बी डी, क्योंकि यहाँ रिवर्स बायसिंग की बात नहीं की, सिर्फ करंट जीरो करके छोड़ थोड़ी ना देंगे। चलो, so that's all from my side बच्चों। और जो लोग Unacademy ज्वाइन करना चाहते हैं जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे बेटा मेरा पावर सिस्टम का कोर्स स्टार्ट हो रहा है। यहाँ आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी जिनमें टीचर से बात भी कर पाओगे, लाइव इंटरेक्ट कर पाओगे, क्रैश कोर्सेज कॉम्प्रिहेंसिव के साथ साथ डेली असाइनमेंट, वीकली टेस्ट, ये भी आपको प्रोवाइडेड रहेगा।
इसके अलावा डाउट क्लियरिंग के लिए आपको सभी क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। और अगर आप आइकॉनिक के लिए जाते हो तो और बेटर है, क्योंकि वहां ये सब के साथ मिलेगा पर्सनल कोच जो पूरा स्टडी प्लानर बनवाएगा। टीचर्स आपको गाइड करेंगे in the study booster session, test analysis मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा और आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन भी दिए जाएंगे। तो अब यहाँ पे अगर आप कोड लगाते हो Ankit ESE तो आपको इमीडिएट मिलेगा 10% discount and you will come under my personal guidance. और जैसा मैंने बताया 8 September नेक्स्ट वेंसडे से बेटा मेरा पावर सिस्टम का कोर्स आ रहा है every day at 7 AM on plus. तो इसका हिस्सा बने, इसमें मचाएं और इसको फोड़ें ताकि आप पावर सिस्टम में अच्छे मार्क्स ला पाओ। ये नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर तक चलेगा। 1000 से ज़्यादा क्वेश्चन कराऊंगा डेली, आप लोग मुझसे ऑडियो पे बात कर पाओगे, अलग लेवल पे सब्जेक्ट होने वाला है। परमाणु बैच वाला इन्वर्टर बेटा वेंसडे कराऊंगा मनीषा। और ये नए बैचेस आए हैं बेटा, crack GATE 2022 batch A, Arohan for 23, then crack GATE 22 batch A for and Arohan for 23 ECE के लिए भी। और ऐसी ESE prelims का टेक्निकल भी स्टार्ट हो रहा है बेटा, first batch from this Wednesday, यानी कि आज ही से स्टार्ट हुआ है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, यूज कोड Ankit ESE। और Unacademy में आज का डाउट फीचर आ गया है जहां पे आप अनलिमिटेड डाउट पूछ सकते हैं बेटा, किसी भी समय पे पूछ सकते हैं, हर क्वेश्चन का बढ़िया वीडियो सोल्यूशन दिया जाएगा। और अगर वो क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है तो आपको इमीडिएट वीडियो सोल्यूशन उसका मिलने वाला है, तो आपके होमवर्क तक में आपकी मदद हो जाएगी। और this is the first ever video solution portal for doubt clearing. और यहाँ पे बेटा अभी ऑफर भी चल रहा है जल्दी ज्वाइन करने पे कि 6 मंथ्स पे आपको 3 मंथ्स एक्स्ट्रा मिल रहा है, ताकि आप ESE mains 2022 तक का टारगेट ले पाओ। और अगर Unacademy ज्वाइन करना है बेटा तो 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन बेस्ट होता है, क्योंकि यहाँ पे आप मल्टीपल एग्जाम क्रैक कर सकते हो और बेसिक से सीखने के लिए चीज़ें एक साल से ज़्यादा टाइम लगता है। तो आप कोड लगाएं Ankit ESE, immediate discount भी मिलेगा और मेरी पर्सनल गाइडेंस में आप आ जाओगे। अदर देन that आप 2 ईयर आइकॉनिक के लिए भी जा सकते हो बेटा, अमाउंट हैवी लगेगा लेकिन ये इन्वेस्टमेंट है आपकी एजुकेशन में। और ये अमाउंट आप चाहो तो एजुकेशन लोन की फैसिलिटी भी ले सकते हो Unacademy से, या फिर ईएमआई पे पे कर सकते हो। बस कोड याद रखना Ankit ESE। और स्पेशल क्लासेस अटेंड करते रहिए क्योंकि वो इंटरैक्टिव होती हैं, वहां पे एजुकेटर से बात कर सकते हो, रेज हैंड करके ऑडियो पे बात कर सकते हो, पोलिंग का हिस्सा बनके क्वेश्चंस को ज्यादा अच्छे से एंजॉय कर सकते हो बेटा। मेरी नेक्स्ट स्पेशल क्लास कल 11 बजे होगी, पीएस भीमरा के क्वेश्चन कराऊंगा मैं फॉर इलेक्ट्रिकल मशीन। और अगर मुझे फॉलो कर लोगे तो मेरी सभी स्पेशल क्लास का नोटिफिकेशन आता रहेगा, लेक्चर नोट्स आपको प्रोवाइडेड रहते हैं, वहां पे आप डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ। ठीक है, ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, मुझे फॉलो कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आते रहें और मुझे मैसेज भी कर पाओ। और ये है टेलीग्राम चैनल जहां हम कराते हैं डेली क्विजेस।
So thank you everyone, like share subscribe कर देना बेटा और बेल आइकन दबा देना ताकि नोटिफिकेशन आता रहे। अभी 8 बजे मिलेंगे चैलेंजर सीरीज के सोल्यूशन के साथ, तब तक मचाते रहो, फोड़ते रहो, लेट्स क्रैक इट।